नमस्कार दोस्तों स्वागत हापका हमारे चैनल डिजाइन क्रिएशन में तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उडेन डोर फ्रेम आर्केट रेफ के बारे में आपने कई तरह की उडेन डोर फ्रेम आर्केट रेफ देखे हों जो कि दिवार और जो डोर फ्रेम रहता ह उसके बीच का गैप को फिल करने के लिए और दर्वाजे को फ्रेम को और खुबसूरत बनाने के लिए लोग यूज करते हैं तो बने रहे गान तक हमारे इस वीडियो में ताकि आर्केट्रेप के पूरी जानकारी मैं आपको दे सकों कि किष्टी जाल से आप जब कभी भी अपना काम कराते हो तो अपने घर में भी इस तरह का आर्केट्रेप लगा सकते हो तो यहां जो दूर है उसमें आप देख सकते हैं कि एक दो इंच चौड़ा एक आर्केट्रेप लगा हुआ है जो की नीचे से उपर तक उडेन फ्रेम के चारो तरफ तीनो तरफ रांट कर रहा है यह मैं इसकी डिटेलिंग आपको दिखा रहता हूं कि इसका क्या से पैंच साइज है तो यह जब फ्रेंट से है वो दो इंच की है और इसके किनारे में आप देख सकते हैं कि एक रांड मोल्ड की हुई है जो कि मसीन मोल्ड होती है तो इस तरह का ओडेन फ्रेम आप लगा सकते हैं अपने घरो में मैं इसके फट्टों की डिटेल दिखा देता हूँ आपको तो यह वो फट्टे है दो इंच कि इस फट्टे की डिजाइन में आपको दिखा देता हूँ कि क्या इसका कि सेफ है तो आप यहां देख सकते हैं कि यह कि दो इंच का फट्टा है कि जिसके कि दूसरी तरह फिर रांड मोल्ड किया हुआ है तो इस तरह का भी फट्टा आप रेडिमेंट बनवा सकते हैं रेडिमेंट फट्टे और यह जो कष्णमाज फट्टे होते हैं इसमें लूप का पाफिट रिफिरेंस होता है तो अगर आप अपने उडेंड दोर में इस तरह का फटा लगवाना चाहते हैं तो लगवा सकते हैं यह आप देख सकते हैं कि इसके तीनों तरफ दरवाजे की तीनों तरफ नीचे से उपर था कि फटे लगे हुए है जो कि अभी वाइट पेंट होगा इसमें और दरवाजे में पॉलिस होने के बाद इसका लूप पूरा निकल का आएगा मैं आपके इसके दूसरी डिटेल दिखा देता हूँ जहाँ पर अगर दिवार आ जाए तो वहाँ पर कैसे लगाते है फटे जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि एक तरफ यहाँ पर एक कॉलम आ गई है और दूसरी तरफ यह दो इंच का पूरा फटा लगा हुआ है और इस तरफ देख सकते हैं आप कि यह जो फटा है इसको थोड़ा सा काट कर लगाया गया है इसको पीछे की तरफ से काट दिया गया है और इसकी जो थिकने से जो विट्थ है वो कम हो गई है इसके तुलना में दूसरे सैट के तिलना में पर यह भी अच्छा लगता है तो जब कभी भी आप अपने घर का डोर का डिजाइन करवा रहे हों तो इस तरह के फटे आप लगवा सकते हैं अपने घर में ताकि दरवाजे की खुब सूर्ती और बढ़ जाए और यह पॉलिस होने के बाद काफी अच्छा लगेगा तो आज की इस वीडियो में बस इतन नहीं दोस्तों हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें ताकि कंस्ट्रक्शन और डिजाइन रिलेटेड में वीडियो आप लोगों तक पहुंचाता रहूं धन्यवाद जैहिद